दोस्तों जब फिल्म बनाने वाले दिमाग से सनक जाएं तब जाके ऐसा गंदा प्रोडक्ट भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में आता है। सच दोस्तों, इस फिल्म के ट्रेलर को देखने के बाद हमको पर्सनली ऐसा फील हुआ,
इससे वाहियात प्रोडक्ट ना मैं देखना चाहता हूँ, मेरे को भगवान उठा ले, इतना गंदा प्रोडक्ट है ये।
आपको नहीं आता है इतना ज्यादा गंदा घटिया एडिट देख के गुस्सा। ये बना रहे हैं एक्सीडेंट का सीन और पहाड़ पर से गाड़ी इनका इस तरीके से गिरता है।
मैं ये दिन देखने से पहले राजीव तलवार मर क्यों नहीं जाता है?
अरे इससे अच्छा हेलीकॉप्टर तो हम बैठे बैठे अपने हे पे गिरा दें। इस तरीके से तो अपने वीडियो में हेलीकॉप्टर लेके आ जाएं। ले आना जरा अपना वाला हेलीकॉप्टर। यार हमको तो यही लगता है कि ये लोग लंदन जाके ये समझते हैं कि बिहार के गंवार ऑडियंस को लंदन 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 चिल्ला के फिल्म को हिट करा लेंगे। भैया जी ऑडियंस को मूर्ख समझना बंद कीजिए, जनता सबसे ज्यादा समझदार होती है और वो सब समझती है कि आप क्या करने जा रहे हैं लंदन।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
लंदन के नाम से हिट नहीं होता है फिल्म, लंदन जैसा काम भी करना पड़ता है। लंदन का फोटो दिखाने से फिल्म हिट नहीं होगा। दोस्तों भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के इतिहास में Pawan Singh का इतना ज्यादा कम व्यूज वाला कोई हमने ट्रेलर ही नहीं देखा था। अरे इससे ज्यादा अच्छा तो आपका बोला हुआ डायलॉग लाइव में चल जाता है। बताइए एक दिन में तीन लाख व्यूज। हम पहले ही डिस्क्लेमर दे देना चाहते हैं, अब इस वीडियो को देखने के बाद Pawan Singh के इस ट्रेलर पे व्यूज आ जाए तो हमको गाली देने मत आ जाना, क्योंकि यहां से भी अगर कुछ लोग जाके देखेंगे तो व्यूज बढ़ेगा ही ना। तो इसमें मेरा कोई दोस्त नहीं है, जो रियलिटी व्यूज आया है एक दिन में वो आपके मोबाइल स्क्रीन पे ये है।
क्या यही गुनाह है मेरा?
दोस्तों एक बात जानते हैं, भोजपुरी ही नहीं पूरे दुनिया में देश में दो तरीके की ही फिल्म चल रही है। एक फिल्म जिसमें दबा के पैसा लगाओ और दबा के पैसा कमाओ, जिसका one of the best example है पठान। और एक फिल्म जो दूसरे कैटेगरी में आती है वो है एकदम रियल स्टोरी पे बात करो और उसका बेस्ट एग्जांपल है the Kerala story, Kashmir file, Panchayat, gang of Wasseypur. इस तरीके की फिल्में ही सब जगह पे चल रही है। अब बात करें अगर Pawan Singh के बारे में तो हर हर गंगे जैसा एक प्रोजेक्ट तो लेके आते हैं, लेकिन बात करें रियल स्टोरी वाली फिल्म पे तो इतना ज़्यादा गंदा हक देते हैं कि उसको देखने के बाद बस यही चीज़ दिमाग में बार बार घूमता है।
ये तो टट्टी है।
चलिए मानते हैं आप ज़्यादा ज्ञानी बाबा नहीं हैं, तो आपको इतना दिमाग तो होना चाहिए कि शाहरुख भैया के फिल्म से इंस्पायर हो जाएं। बताइए जब शाहरुख खान को कोई टॉपिक नहीं सूझ रहा था तो वो चार साल का ब्रेक ले लेते हैं और इतना ज़्यादा तगड़ा फिल्म लेके आते हैं कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में भूचाल मचा के रख देते हैं। लेकिन अपने भोजपुरी के सुपरस्टार मजा ले एक अच्छा फिल्म बना के और ब्रेक ले ले ना, जब पैसा का जरूरी होगा बस डायरेक्टर से पैसा लेंगे, आप कुछ बना देंगे।
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है?
बताइए इस फिल्म में स्टोरी का इस्तेमाल किया गया है और वो जानते हैं कब की स्टोरी है। आज के समय में रियल इशू पे स्टोरी बनाई जा रही है, एक्शन थ्रिल स्पाई मूवी बनाई जा रही है, लेकिन इनके पास स्टोरी आता है हड़प्पा के समय खुदाई में निकला हुआ स्क्रिप्ट का स्टोरी जो उन्नीस में, अंठानवे में या 2000 सन में जो फिल्म को स्टोरी लिखा जाता था, वही स्टोरी राइटर इनके फिल्म में आते हैं और इस तरीके का प्रोडक्ट, बहुत ही ओहियात प्रोडक्ट बना के चले जाते हैं।
शर्म करो, भगवान से डरो।
लेकिन आपके दिमाग में भी बात आ रहा होगा ना कि राजन भाई जब आप समझ रहे हो तो ये बात Pawan Singh को समझ में नहीं आ रहा होगा। तो देखिए इस चीज का रियल फैक्ट और रियल लॉजिक जानते हैं क्या है। ये लोग 20 लाख में थर्ड क्लास भोजपुरी फिल्म बनाते हैं, दौड़ के चल जाते हैं उत्तर प्रदेश में सब्सिडी लेने। 20-30 लाख रुपया सब्सिडी मिल गया, मतलब जितना फिल्म बनाए हैं उतना पैसा तो सब्सिडी में से ही निकल गया। उसके बाद 30-40 लाख रुपया में टीवी पे बेच दिए। अब बात करें तो 30-40 लाख रुपया फायदा हो गया। अब भोजपुरी का मान सम्मान बढ़े घटे या फिर जाए चूल्हे भाड़ में, उसको कोई मतलब नहीं है। उनको अपना पैसा मिल गया, अपना पेट भर गया, भोजपुरी जाए चूल्हे भाड़ में।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
और इन सब कारणों की वजह से इस फिल्म को 10 में से जानते हैं कितने नंबर मिलते हैं? जी हां, आपने बिल्कुल सही गेस किया, इस फिल्म को 10 में से नंबर दिए जाते हैं 0।
इससे वाहियात प्रोडक्ट ना मैं देखना चाहता हूँ, मेरे को भगवान उठा ले, इतना गंदा प्रोडक्ट है ये।
खैर आप नीचे कमेंट में बताओ कि आप उस Pawan Singh को जो हर हर गंगे जितना बड़ा फिल्म लेके आ रहे हैं, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में ऐसा ऐसा गाना लेके आ रहे हैं कि भूचाल मचा दे रहे हैं, और फिर उसमें से एक ऐसा फिल्म लेके आ रहे हैं, तो आप इस फिल्म के लिए कितना नंबर दीजिएगा? ईमानदारी से नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। और इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए ताकि इस तरीके का फिल्म दोबारा Pawan Singh कभी साइन ही नहीं करे। वो भोजपुरी के बारे में पहले सोचे और बिहार के बारे में पहले सोचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।